तो question है बत्तमीच को अंगरेजी में क्या कहा जाता है? ओप्सनेगरेटर, ओप्सन बिसेप्टर, ओप्सन सीबिस्क या फिर ओप्सन डी इंसोलेंट तो इसका अंसरे केस करने के लिए आपको दी जाता है पांच सेकिन का समय तो इसका अंसर होगा option number D, इंसोलेंट बत्तमीच को अंगरेजी में इंसोलेंट कहा जाता है तो कि इससे पहले आपको इसका मेंनिंग पता था, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और आशाधिक वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जिरू कर ले और बेल आखिंग को प्रस करना ना भूले जिससे कि आपको आने वाली सभी वीडियो के लिए को नर्ट क्वेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे हमारी मुलकात होगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए हेलप वेटा देखते रहिए और सीखते रहिए धन्यवाद